अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हो आप सब? अब इस वीडियो में बात करूंगा, अगर कोई अजनबी को मार देता है सऊदी अरब के अंदर में, अगर कोई अजनबी किसी भी देश का हो, सऊदी में काम कर रहा है, जैसे कोई इंडिया का है, नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, किसी भी अजनबी मुल्क का कोई गैर मुल्की अरब में काम कर रहा है, सऊदी की बात कर रहा हूँ मैं, किसी और देश की बात नहीं कर रहा, अगर उसको मार देता है कौन? सऊदी आदमी मार देता है, तो क्या सऊदी अरब का जो किंग है, जो वहाँ का रूल सिस्टम चलते आ रहा है, तो क्या उस सऊदी नागरिक को, जो सऊदी है, उसको कुछ सज़ा मिलेगी या नहीं मिलेगी? जैसे मान लो एग्जांपल देता हूँ, अपने इंडिया में हम इंडियन इंडियन को मारते हैं तो हमें क्या सज़ा मिलती है? हमने किसी का मतलब कि कुछ अगर हमने, चलो हमने शूट आउट कर दिया, कुछ भी कर दिया, तो चलो हाँ कि हो सकता है कि हमारे ऊपर में फांसी वांसी की सज़ा हो जाए। लेकिन अरब में अगर इस तरीके का हो, जैसे किसी कोई अजनबी काम कर रहा है और वहाँ पर उसको कोई सऊदी काम तमाम कर दे उनका, तो क्या उसको सज़ा मिलेगी? अरे बिल्कुल मिलेगी। मैं अभी आपको न्यूज़ शेयर कर रहा हूँ, ध्यान से देखिए। हम लोग सोचते हैं कि यार सिर्फ किंगडम में, मतलब सऊदी में अपना अपना कानून बना के रखा है इन्होंने, अजनबियों के लिए कोई कानून नहीं है। देखिए भाई साहब, कोई भी कहीं से वीडियो देख रहे हो, अरब के अंदर में सबके लिए कानून एक बराबर है। ये हमारे कई लोगों ने comment भी किया, सवाल भी है। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड शेयर करता हूँ, उर्दू न्यूज़ पे न्यूज़ छपी है, ये देख लीजिए। ये एक यमनी जो है, एक यमनी नागरिक था, ठीक है, एक यमन का आदमी जो कि अरब में काम करता था सऊदी में, उसको जो है किसी ने मौत की सज़ा सुनाई गई है। खास कर देख लीजिए, एक यमनी नागरिक की हत्या के मामले में मौत की सज़ा सुनाई गई है। फैसला पक्का वाला होने हो, हो चुका है। यहाँ पे यहाँ पे आप न्यूज़ देख रहे हैं, सऊदी अरब में एक यमनी नागरिक काम करता था, जिसको जो है सऊदी नागरिक अब्दुल नासिर बिन हुसैन अल ज़हरानी ने यमनी नागरिक अली हसन जुमान को चाकू से गोद कर मार डाला। ठीक है, बयान में कहा गया है कि आरोपी घटना के बाद फरार हो गया। सुरक्षा बलों ने उसकी उसका पता लगाया, उसे अदालत में पेश किया, जहां पर उसका आरोप लग चुका है। अदालत पर अदालत ने मौत की सज़ा सुना दी, जिससे पहले अपीलीय अदालत और सुप्रीम कोर्ट में बरकरार रखा गया था। अदालत के फैसलों को लागू करने के लिए शाही घराने से एक फरमान जारी किया गया था। देख रहे हैं, शाही घराने मतलब Saudi King के घर से फरमान जारी किया गया कि अजनबी का जिसने भी कत्ल किया है उसको मौत की सज़ा सुनाई जाए। अब ये सऊदी को मार, सऊदी ने किसी और अजनबी को मारा और उसको मौत की सज़ा सुनाई गई है। तो अरब के अंदर में ये कानून हर किसी पे लागू होता है। अगर कोई अजनबी सऊदी का इस तरीके से करता है तो उसके भी वही लागू है, कोई सऊदी अजनबी भी करता है उसके लिए भी यही लागू है। मैंने ये न्यूज़ इसलिए बनाई है कि ध्यान रहे कि अगर आपके हक़ में, किसी गैर मुल्की के हक़ में कोई गलत होता है तो सऊदी लोगों को छोड़ा नहीं जाता। हमेशा देखते आया गया है कि हमेशा अजनबियों को आ, मतलब नीचे नज़र से देखा जाता है, सैलरी कम दी जाती है, परेशान किया जाता है, रोज़ कुछ ना कुछ नया उनको सुनाया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि ये लोग सुनते नहीं हैं। ये जितने भी बैठे हुए हैं ऊपर में अरब के अंदर में, जो भी मतलब कि शाही घराने में है, उन सबको पता है हर चीज़ के बारे में कि यार कौन कितनी तकलीफ़ में रह रहा है, किसकी वजह से रह रहा है। इसी सब के रूल रेगुलेशन को लेकर के इन्होंने इकामा सिस्टम ख़त्म किया। अब धीरे धीरे देखते रहो, आने वाले टाइम पे बिना कफ़ील का अब वीज़ा भी इशू होने जा रहा है, अब कफ़ील की भी ज़रूरत नहीं है। तो अब फाइनली आप लोग आज़ाद तरीके से अरब में अब काम कर सकते हो। आने वाले कुछ महीनों में देखना अब और भी न्यूज़ आ जाएगी। फ़िलहाल आप लोगों को तो इतना पता है कि अब बिना कफ़ील के कंपनी के वीज़ा आप लेके अरब में काम कर सकते हो आराम से, इजी से, कोई दिक्कत नहीं है। तो अजनबी को किसी ने मौत के घाट उतारा तो सऊदी का भी हाल वही हो रहा है। ये है असली सरकार, बोले तो राज सरकार, ठीक है। बहुत शुक्रिया, वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक comment से सब्सक्राइब दो, मेरे अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।